So hello friends, इस लेक्चर में हम हमारे एक, जो हम laxmikant बुक को कवर कर रहे हैं उसमें टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना है ना, एवोल्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसमें ड्राफ्टिंग कमेटी जो थी उसके सदस्य आपके यूपीएससी और पीसीएस और अन्य अदर एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। तो हम यहाँ पे ड्राफ्टिंग कमेटी को देखेंगे। Drafting committee among all the committees, इसकी स्पेलिंग भी देख लीजिए, double M double T double E है यहाँ पे। तो among all the committees of the Constituent Assembly, जो हमारी संविधान सभा थी, संविधान निर्मात्री सभा, the most important committee was drafting committee, कि ड्राफ्ट हमें कैसे तैयार करना है। भाई जितने भी 389 आर्टिकल थे और जितने भी पार्ट थे तो उनको ड्राफ्ट के रूप में कैसे तैयार करना है उसके लिए कमेटी थी। Set up on twenty ninth August of 1947। ये डेट याद रखिए, 15 अगस्त से लगभग 15 दिन बाद 29 अगस्त, 14 दिन बाद। हम्म, तो twenty ninth of August 1947, it was this committee that was entrusted with the task of preparing a draft for new constitution. It consists of 7 members. तो कितने मेंबर्स थे? 7 मेंबर्स थे। 29 अगस्त 1947 को ये, अ, ड्राफ्ट हुई है, है ना। They were doctor B R Ambedkar, भाई ये चेयरमैन थे। भाई अभी मोदी जी ने उनकी, अ, मूर्ति पर जो है माला पहनाई है, है ना। और इनका खासो, अ, नाम रहता है लोगों की ज़ुबान पर कि B R Ambedkar, B R Ambedkar, Ambedkar Jayanti, है ना। और इन्होंने दलित जाति समाज के लिए बहुत ज़्यादा कार्य किया। तो ये जो है मेन थे हमारे संविधान के निर्माता, अ, ड्राफ्टिंग कमेटी में। फिर उसके एन गोपाल स्वामी अयंगर, अयंगर साहब थे। फिर अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, ये अय्यर साहब थे। अयंगर हो गए, अय्यर हो गए, तो ये एक दो, दोनों नाम एक ध-, एक साथ याद रखिए। डॉक्टर के एम मुंशी, मुंशी जी आ गए एक, है। फिर सैयद मोहम्मद सादुल्लाह आ गए। तो मुंशी और सादुल्लाह एक साथ याद रखिए कि मुंशी जी हैं, सादुल्लाह जी हैं। और एन माधवा राव हैं, जैसे एन एम राय राव कहते हैं। He replaced B L Mitter who resign due to ill health. तो बी एल मिथर को किसने रिप्लेस किया? एन माधवा राव। और ये बी एन राव से अलग है, ये एन एम राव है। है टी टी कृष्णमाचारी, तो ये जो कृष्णमाचारी है ये सबसे लास्ट में है। He replaced D P Khaitan who died in 1948। तो 1948 में ये खत्म हो गए थे खैतान साहब। खैतान के देखिए पंखे आते हैं, तो पंखे जो हैं टूट गए, पंखे गिर गया, तो कृष्णमाचारी आ गए। तो कृष्ण जी ने पंखे के नीचे उंगली रख के उसे संभाल लिया। तो इस तरीके से याद रख सकते हैं। तो 7 peoples were in committee who are doctor B R Ambedkar, N Gopalaswami Ayyangar, फिर अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, Doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, N Madhava Rao और टी टी कृष्णामाचारी। ठीक है, the drafting committee after taking into consideration the proposal of the various committee, drafting committee after taking into consideration the proposal of the various committee prepared the first draft of the Constitution of India which was published in 1948. पहला जो ड्राफ्ट था वो फरवरी 1948 में आ गया। The people of India were given 8 months to discuss the draft propose amendments. तो पहला ड्राफ्ट जो है 1948 में एक रफ सा आ गया, उस पर फिर अमेंडमेंट के लिए लोग उसे ले जाकर पढ़ें अपने घर में, जो भी वहाँ के उसके सदस्य थे, और उनमें क्या-क्या चीज़ उस पर विचार मंथन करें और फिर डिस्कस करें। तो 8 महीने थे उस पर डिस्कस करने के लिए। मतलब पहला ड्राफ्ट आ गया, अभी बिल नहीं बना हुआ है, अभी एक्ट भी नहीं आया है, अभी ड्राफ्ट आया, एक रफ रूप आया कि इसमें संशोधन कर सकते हैं, इस पर डिस्कस हो सकता है। जैसे कोई भी बिल पास होने से पहले, बिल संसद में पेश होने से पहले ड्राफ्ट आता है, उस पर डिस्कशन होता है, है ना। <clears throat> वही ये ड्राफ्ट था। In the light of the public comments, criticism and suggestion, the drafting committee prepared a second draft which was published on October 1948। तो पहला फरवरी में आया और अक्टूबर 1948 में दूसरा ड्राफ्ट आया। <clears throat> तो ये इसके बीच में ही किसमें पब्लिक कमेंट्स भी हो रहे थे, क्रिटिसिज्म भी हो रहा था, सजेशंस भी आ रहे थे, तभी इन्होंने सेकंड पास कर दिया draft. The drafting took less than 6 month to prepare its draft. 6 महीने दूसरे वाले ड्राफ्ट को प्रिपेयर करने में लगे। In all it sat only for 141 days. तो सब लोग कितने दिन के लिए इसमें बैठे हैं? 141 डेज के लिए यहाँ पे बैठे हैं। अब आ गया हमारा इनेक्टमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसको हम अगले शॉर्ट लेक्चर में पढ़ेंगे और हम इसको शॉर्ट शॉर्ट लेक्चर्स में ही एक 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 टॉपिक को कवर करेंगे। Thank you.